हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid AK and welcome to Techsore. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में MX player की एप्लीकेशन में Hw Decoder not supported की प्रॉब्लम आती है, आप जब भी यहाँ पर MX player में Hw Decoder पे सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको not supported की प्रॉब्लम आती है। तो हम इसे सही कैसे करें, वीडियो ध्यान से देखते रहिए। सबसे पहले आप फ़ोन के किसी भी ब्राउज़र यानी क्रोम ब्राउज़र में आ जाएं और यहाँ पर आप सर्च करें MX player up to down. ये सर्च कर लें, आपको सबसे ऊपर ही अप टू डाउन की वेबसाइट मिल जाएगी, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आप आ जाएंगे तो आपको यहाँ से ओल्डर वर्जन पर क्लिक करना है। देखिए, लेटेस्ट वर्जन इसलिए डाउनलोड नहीं करना है क्योंकि जो भी आप एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं वो प्ले स्टोर से करते हैं और वो लेटेस्ट वर्जन में ही होती है। तो आपको यहाँ से MX player का कोई भी एक पुराना वाला वर्जन चुन लेना है और यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको तुरंत इसे इंस्टॉल नहीं करना है। पहले जो आपके फ़ोन में पहले से इंस्टॉल था उसे आप डिलीट करें, इंस्टॉल कर दें अपने फ़ोन से। उसके बाद आप इसे इंस्टॉल करें और आपकी Hw Decoder not supported की Problem Solve हो जाएगी। बट अगर आपने ये स्टेप कर लिया है और आपकी Problem Solve नहीं होती है तो हो सकता है कि वो वीडियो में ही एच डब्ल्यू सपोर्ट नहीं कर रहा होगा। तो आपको सिंपली प्ले स्टोर में जाना है और वी एल सी प्लेयर को इंस्टॉल कर लेना है। वी एल सी प्लेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, इसमें हर तरीके का डिकोडर सपोर्ट करता है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप इसे इंस्टॉल करें और उस वीडियो को इसमें प्ले करें, आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी।